जिया दोस्तों जिसम्दर सिंग धोनी के बाद से ही रिशप पंत ने टीम इंडिया में जगा बनाई और महेंदर सिंग धोनी की कमी खलने नहीं दी ये साफ ज़ताता है कि रिशप पंत कितने शानदार खिलारी है और क्या गज़ब की फ़र्म में चलना है इस साल लेकिन आप सभी को बता दे दोस्तों इनकी जीवन में भी एक समय ऐसा था जब कोच रवी शास्त्री और बल्लेबाजी कोच विक्रम जाठोड ने इनको नाकार दिया था और इनको नहीं पसंद के था टीम इंडिया में लाने के लिए आप सभी को बता दे दोस्तों महेंदर सिंग धोनी को और लंबे आर्से तक खेलते देखना चाहते थे जो हम भी चाहते थे और इसी के साथ सद रिशब पंद को उन्हेंने शुरुवात में कुछ मौके दिये थे महेंदर सिंग धोनी के साथ ही कुछ मौके दिये थे बल्ले बाच के रूप महीं ताकि यह महेंदर सिंग धोनी के साथ काफी कुछ सीख सके लेकिन वहाँ पर कुछ ना समझी भरे शोट खेल कर ये आउट हो गए थे जिसके बाद सभी इनसे काफी निराश थी लेकिन यहाँ पर यह बात इनसे कह दी गई थी और साब साब इंटर्व्यूस को दुरान भी कोच विक्रम डाठोड ने यह कह दिया था कि हमें केरलेस नहीं बलकि फियरलेस बल्ले बात चाहिए जिया दोस्तों उनने इशारों ही इशारों पंत के बारे में अपनी राय साफ कर दी थी और सभी युवा किरिकेटरों को समझाना चाहा था कि लापरवाई तरीके सा अगर शोट खेलेंगे तो उनकी टीम इंडिया में कोई जगा नहीं है अगर वो केरलेस ना होकर फियरलेस होके बल्ले बाजिक करते हैं तो टीम इंडिया दोनों हाथों खोल के बाहर फैला कर इनका टीम इंडिया में शुआगत करती है और टीम को ऐसे ही खिलाडी की तलाश जो फियर फैक्टर यानि की एक X फैक्टर के रूप में शावित और सामदर टीम के अंदर एक फियर बठा दे अपना तो इसलिए दोस्तों ये खिलाडी इतना खास बना और धोनी के सन्यास लेने के बाद सही एक रिशाप पंत को अच्छे विकल्प के तोर पे देखा जाने लगा आपको बदा दे दोस्तों महेंदर सिंग धोनी भी एक समय पर अपना सन्यास लेने से काफी कत्रा रहे थे कत्रा इसलिए रहे थे क्योंकि उनको बहुत जादा इस बात की दिक्कत थी कि उनके जाने के बाद टीम इंडिया की कमान कौन समभालेगा तो दोस्तों आपने देखी लिया कि महेंदर सिंग धोनी की जाने की बाद सही रशेब पन्त ने शांदार बले बाजी करते वे और शातिसा दिल्ली के अप्टल्स के लिए कप्टानि करते वे कई मौकी पर अकेले दम पर मैच जिताया तो महेंदर सिंग धोनी ने भी देखा जब उनकी replacement टीम में एक अच्छे खिलाडी की रूप में हो रही है तो यहाँ पर महेंदर सिंग धोनी ने फिर 15 अगस साल 2020 की तारिक को अपने सन्यास का एलान कर दिया लेकिन साल 2019 के बाद थी वो cricket नहीं खेलती नजर आये थे टेम इंडिया की तरफ से क्योंकि वो चाहा रहे थे कि जब तक वो हैं और सन्यास नहीं लिया सब तक टेम इंडिया में कोई ऐसा wicket keeper बल्ले बाज आ जाए जो नमबर 6 पर, 5 पर, 7 पर बल्ले बाजी करते वे टीम को जीत की और लेके जाए और अपने wicket keeper इंडिया को अच्छी रहा दिखाए और टीम को जीत की और लेके जाए इसी वज़े से दोस्तों महेंदर सिंग धोनी ने भी अब ये फैसला किया था कि वो सन्यास ले सकते हैं बिना किसी निसंकोच के और रेशब पंद उनकी जगे अच्छी अगवाई कपतानी और बल्ले बाजी कर सकते हैं इन फ्यूचर टीम इंडिया की इस बात में दोस्तों सुनिल गावसकर ने भी हामी जताई थी नेक्स्ट नानी स्पोर्ट से दीपक्क्र पोर्ट